नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel UPRTOU Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि कई सारे नए जो असाइनमेंट है 2023-24 का वह जारी हो चुका है। कई सारे नए जो है अभी कल के डेट में असाइनमेंट जो है असाइनमेंट पेपर जारी किया गया है। तो वे कौन कौन सब्जेक्ट जो है असाइनमेंट पेपर आपके जारी हुए हैं, ठीक है, उन्हें आप कैसे डाउनलोड करेंगे, उसकी PDF file साथियों आपको कहाँ मिलेगी, इन सब के बारे में पूरी विस्तृत डिटेल, पूरी विस्तृत जानकारी हम आपको अपने इस वीडियो में देने वाले हैं। तो इसके लिए साथियों आप सिंपल जो है सबसे पहले UPRTU जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसे साथियों आप अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में ओपन कर लें, जो भी साथियों आपके पास सिस्टम अवेलेबल है। और जब इस प्रकार इसका होम पेज साथियों आपके सामने ओपन होकर आता है, यहाँ देखिए ऊपर आपको एक ऑप्शन लिखा मिलेगा एग्जामिनेशन का, ठीक है। तो सिंपली आप इस एग्जामिनेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद साथियों यहाँ पर देखिए आपको असाइनमेंट पेपर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आप उसके बाद असाइनमेंट पेपर वाला ऑप्शन क्लिक करेंगे और इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं यहाँ आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आता है। उसके बाद साथियों यहाँ देखिए पहले नंबर पे आपको दिया गया है असाइनमेंट पेपर 2023-24। उसके बाद साथियों आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद यह आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आता है। इसके बाद साथियों ये आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आएगा। और जब साथियों आपके सामने इस प्रकार से ओपन होकर आएगा तो यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है असाइनमेंट 2023-24। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको एक नोट दिया गया है कि NEPC यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत एडमिशन सीजन स्टार्ट फ्रॉम 2023-24 ऑनवर्ड, ठीक, यानी जो आपका नया एडमिशन एजुकेशन पॉलिसी है उसके अनुसार जो है ये आपका असाइनमेंट पेपर जारी किया गया है। तो कौन कौन सा साथियों यहाँ पे असाइनमेंट पेपर जारी किया गया है, किस किस सब्जेक्ट का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम है। पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम यानी MA का, MCom का यहाँ पे देखिए आपका असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। जैसे सबसे पहले MCom का है, उसके बाद MA economics subject का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है थर्ड सेमेस्टर का। MA English subject का जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसका असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। MA जो आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट है उसका असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का। इसके अलावा MA philosophy जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसका असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। MA Urdu जो है उसका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का जो है असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। MBA third semester का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। MSW third और फोर्थ सेमेस्टर का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। इसके बाद आप आ जाएंगे ग्रेजुएशन प्रोग्राम में, जो आपका BA का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है सबसे पहले BCom का, उसके बाद DCEEN का जो आपका फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर है उसका जो है असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। इसके अलावा जो आपका BA जो आपका इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है <clears throat> उसका देखिए फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। और BA English जो आपका सब्जेक्ट है उसका सेकंड और थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। और BA जो आपका इंग्लिश फर्स्ट सेमेस्टर है उसका भी असाइनमेंट पेपर जारी हो चुका है।
BA जो आपका फिलोसफी सब्जेक्ट है फर्स्ट सेमेस्टर का, उसका भी असाइनमेंट पेपर जारी हो गया है। इसके अलावा UGST यानी BA Sanskrit जो आपका सब्जेक्ट है उसका भी फर्स्ट सेमेस्टर का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। इसके अलावा जो आपका BA Urdu subject है उसका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। इसके अलावा जो आपका सिंगल सब्जेक्ट हिस्ट्री है साथियों उसका भी असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है। तो टोटल इतने असाइनमेंट पेपर जारी हुए हैं जो यहाँ पे हमने आपको बता दिया है कि किस किस सब्जेक्ट का असाइनमेंट पेपर जारी हुआ है और किस सेमेस्टर का जारी हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा भी साथियों यदि आपके मन में डाउट कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो जो साथियों आपका असाइनमेंट पेपर है 2023-24 का, आप सिंपली जो है UPRTU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर जो हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं इस प्रकार से आप यहाँ पे आकर इसका असाइनमेंट पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों यदि आपको यहाँ पर इसका असाइनमेंट पेपर नहीं मिलता है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक साथियों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके इसकी PDF file को क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि इसे हम यहाँ से डाउनलोड करें साथियों अपने टेलीग्राम चैनल पर जितने भी यहाँ पे पेपर दिया गया है सबका नाम लिख लिख के अपने टेलीग्राम चैनल पर इसकी PDF file हम अपलोड कर देंगे। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर इसकी PDF file को प्राप्त कर सकते हैं, या फिर आप UPRTU की ऑफिशियल वेबसाइट से भी आकर साथियों इसकी PDF file को आप प्राप्त कर सकते हैं। किस प्रकार से आप डाउनलोड करें साथियों, देखिए जो भी यहाँ पे आपका दिया गया है, जितने भी यहाँ पे आपके दिए हैं, जिसका भी आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है। जैसे मान लीजिए आपको MA English subject का यदि आपको डाउनलोड करना है, यहाँ पे देखिए आपको दिया गया है MA English subject का यदि आपको असाइनमेंट पेपर डाउनलोड करना है तो आप सिंपली इसी पे क्लिक करेंगे। कैसे? सिंपली इस पर इस प्रकार से आप इस पर क्लिक करेंगे और इस पर साथियों आप जैसे ही क्लिक करेंगे यह आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको दिया गया या इस प्रकार से ओपन होकर आएगा। यहाँ पर देखिए ऊपर आपका लिखा मिलेगा असाइनमेंट क्वेश्चन पेपर, ठीक है। यहाँ पे आपको सीजन लिखा मिलेगा 2023-24। यहाँ पे मैक्सिमम जो आपका मार्क है यानी ये आपका 30 नंबर का पेपर है। यहाँ पे आप देख लेंगे ये आपका 30 नंबर का पेपर है। और MA आपका ये फर्स्ट सेमेस्टर है, यह भी देखिए प्रोग्राम का नाम आपको लिखने को मिलेगा। यहाँ पे जो आपका कोर्स कोड होगा MAEN वो भी आपको देखने को मिलेगा। और जो कोर्स का नाम होगा साथियों British poetry from Chaucer to the 18th century, ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा साथियों यहाँ देखिए आपको सेक्शन ई सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा। सिंपली आप जानिए चाहे कोई भी आपका पेपर हो, चाहे आपका BA हो, चाहे MA हो, या फिर कोई सिंगल सब्जेक्ट हो, जितने भी असाइनमेंट पेपर जारी होंगे साथियों, जितने भी असाइनमेंट पेपर आपके जारी होंगे, ठीक है, UPRTU Prayagraj university द्वारा, उनमें दो सेक्शन में ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और वो जो आपका पेपर होगा, असाइनमेंट पेपर होगा, क्वेश्चन पेपर, वह 30 नंबर का होगा साथियों। कितने नंबर का? 30 नंबर का होगा पेपर, ठीक है, सबका। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है, सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। सेक्शन ए में आपका जो क्वेश्चन दिया गया देखिए टोटल 1 से लेकर टोटल 6 क्वेश्चन दिए गए हैं। और यहाँ पे आपको नोट में भी बताया गया कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी ये आपके लघुत्तरीय प्रश्न है जो सेक्शन ए में है। और इनके जो उत्तर आपको लिखने साथियों वह 200 से लेकर 300 शब्दों में केवल आपको इनके आंसर लिखने हैं। कितने? 200 से केवल 300 शब्दों में ही आपको इनके आंसर लिखने हैं जो आपके सेक्शन ए में क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है, कि what is rhythm and Rhyme scheme, name any two, ठीक है, रीम स्कीम विथ एग्जाम्पल, यानी उदाहरण के साथ आपको दो नाम भी बताने हैं, ठीक है। ये पहले इनका आंसर आपको केवल 200 से 300 शब्दों में ही लिखने हैं। तो आप किस प्रकार से लिखेंगे, देखिए एडमिशन लेने के बाद जो आपको बुक मिलती है साथियों, आपको एक बुक भी मिलती है। वो बुक कब आती है, जब आप एडमिशन ले लेते हैं। एडमिशन कन्फर्म हो जाने के बाद लगभग 30 से लेकर 60 दिन के अंदर जो आपको बुक होती है वह पोस्ट ऑफिस द्वारा आपके पास आपके एड्रेस पर भेजी जाती है, ठीक है। और यदि आपके पास वह बुक नहीं आ पाती इतने दिन के अंदर तो आप अपने एसडी सेंटर से संपर्क करेंगे, ठीक है। आप अपने एसडी सेंटर से संपर्क करेंगे, उनसे पूछेंगे तो वो आपको बताएंगे कि आपको बुक कब तक मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, इसके बारे में पूरी विस्तृत डिटेल आपको वहाँ पे बता देंगे। तो आप अपने एसडी सेंटर से संपर्क जरूर बनाए रखें, ठीक है। इसके बाद जब आपको बुक मिलेगी तो आप अपने बुक से क्या करेंगे, अपने बुक से इस जो भी यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं इन क्वेश्चन का आंसर अपने बुक से देख कर लिख सकते हैं। यदि आपको बुक में नहीं मिलता है तो आप इसको ऑनलाइन क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन सर्च करके भी इनका आंसर साथियों आप लिख सकते हैं। यानी आपको अपना असाइनमेंट कापी लिखना ही होगा। और एक चीज़ और आपके मन में क्वेश्चन रहता है साथियों कि जो आपको ये असाइनमेंट कापी होती है, जो आपका असाइनमेंट कापी होती है साथियों, ये आपको कहाँ मिलेगी। तो देखिए जो ये असाइनमेंट एक कॉपी होती है साथियों, यह एसडी सेंटर द्वारा दिया जाता है। यानी जहाँ पर आपने एडमिशन लिया है, जो आपका एसडी सेंटर है उसी एसडी सेंटर द्वारा ये आपको असाइनमेंट कापी भी प्रदान की जाती है। यदि आपको असाइनमेंट उस एसडी सेंटर द्वारा आपको कॉपी नहीं दी जाती है, आपको नहीं मिलती है, तो आप उनसे संपर्क करेंगे, ठीक है। उनसे संपर्क करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि आप किस टाइप का कॉपी लेकर अपना असाइनमेंट लिखकर जमा करेंगे, या फिर उनके पास यदि होगी अवेलेबल होगी तो वो आपको कॉपी जरूर देंगे। क्योंकि ज़्यादातर साथियों यही होता है कि जो कॉपी होती है असाइनमेंट कापी लिखने की, वह एसडी सेंटर द्वारा ही दी जाती है, ठीक है। तो अब आपके डाउट क्लियर हो गया होगा कि असाइनमेंट कापी आपको कहाँ से मिलेगी और इसका आंसर आप किस प्रकार से लिखेंगे, ये भी हमने आपको बता दिया। और कितने नंबर की आपका पेपर होगा ये भी हमने आपको बता दिया। और कितने सेक्शन में आपका क्वेश्चन होगा ये भी आप देख लीजिए। देखिए आपका दो सेक्शन में क्वेश्चन होता है। सबसे पहले सेक्शन ये था, उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आ गया सेक्शन बी। सेक्शन बी में जो आपका क्वेश्चन होगा साथियों देखिए वह लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, ठीक है। इनके उत्तर जो आपको लिखने होंगे वो देखिए 500 से लेकर 800 शब्दों में लिखने होंगे। कितने? 500 से लेकर 800 शब्दों में इनके आंसर आपको लिखने होंगे जो आपके सेक्शन बी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और यदि आपको इसके अलावा भी यदि आपके मन में और भी कोई क्वेश्चन है असाइनमेंट को लेकर तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए टोटल साथियों जो आपका यहाँ पे जो आपका नई जो है जो आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, जो आपका न्यू दिया गया है, क्या दिया है, ठीक है, जो आपका न्यू पॉलिसी, जो एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो आपका असाइनमेंट जारी हुआ है साथियों UPRTOU Prayagraj institute द्वारा, इसमें साथियों आपको 5 पेपर करना है। कितने? 5 पेपर। आपको फर्स्ट सेमेस्टर में कितने पेपर दिया है साथियों? देखिए फर्स्ट सेमेस्टर में इसमें आपको 5 पेपर दिया है, तो 5 पेपर का आपको असाइनमेंट पेपर लिखना है और एक पेपर जो होगा आपका वह 30 नंबर का होगा। एक पेपर आपका 30 नंबर होगा। टोटल देखिए 5 पेपर यहाँ पर दिया गया है। नई शिक्षा नीति के तहत साथियों जो आपका असाइनमेंट पेपर जारी किया गया है UPRTOU Prayagraj institute द्वारा, इसमें आपको 5 पेपर है और 5 आपको असाइनमेंट कापी लिखनी है और लिख कर आपको अपने HD centre पर साथियों जमा करना है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही साथियों। यदि आपको हमारी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें साथियों। और इसके अलावा भी साथियों यदि आपके मन में कोई क्वेश्चन, कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।